अधिए जंग अलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक कड़ेकर है में मनोविकार सेक्स रोग संभोन तथा व्यसेनों की तग्यों महाराष्ट में आकॉला मुंबई नागपूर पुणे यह हमारे होस्पिटल से मनोरूगन तथा व्यसनी लोगों का में इलाज करते हैं इसिदारों क साथ में इसिदारों के अलावा उनको भरती करते हैं आज मैं आपको बताने माला हूं कि सबकॉंश्यस माइन तक कैसे पहुंस सकेंगे इसके पहले वाले वीडियो में मैंने बताया था कि सबकॉंश्यस माइन है क्या कॉंश्यस माइन क्या है और वह किसे कंट्रोल करता है अ जो भी हमको कुछ करना है हमारे जीवन में बदला लाने का है बदलाना है वो हमने conscious mind से ठहरा के तो कुछ होने वाला है नहीं जब subconscious mind उसको control कर रहा है तो subconscious mind तक पहुच लो उसके उससे बात करो तो उससे कैसी बात हो सकती है नंबर एक पहला तरीका कि जब हम कुछ अच्छे अच्छी किताबे पढ़ते हैं अच्छे वीडियो देखते हैं अच्छे conferences अच्छे meetings अच्छे company में बैठे और जो भी कुछ हम सब अंदर positive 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 डालते रहते हैं इतना material हम डालेंगे तो वह subconscious mind टक चले जाए नंबर एक क्योंकि उसमें हम रोज सब्वेर उड़किया दि मैं अच्छा वीडियो देखता हूं motivational inspirational वीडियो देखता हूं कि बैशिग्रेट पिने के क्या नुकसान है क्या क्या problem हो सकते हैं सिग्रेट पिने से कितने कितने कौन से कितने लोग प्राबले हूं ऐसा मैं सब देखने लेता हूं और फाइदे क्या क्या सिग्रेट नहीं पिने के वह बार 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 जब वह अलग अलग वीडियो बूक्स वगरे पढ़ूंगा तो उसका subconscious mind के उपर असर होंगा नममर एक नमर दो कि सब को सबकॉंश स्मार्चार्च कोई परते हैं मतलब किसा किम करेंell उसे मीन हैं चुक्त में हम घुच्छिमें है कुछ भी चीज़ डालदो वह सब关स्हास में टक को जाएगे जो कॉंशास मेंडे फिल्टर वहां से हट जाएगा वह अंदर जाने देगा सुखन सुख मेंड से जाने देता नहीं तो देंने वह मुशनली है नista पातावरण है तो वो subconscious mind तक जाएगा नंबर दो नंबर तीन जब बार-बार-बार-बार-बार-बार हम hammering करते रहते एक ही चीज़ के एक समय पे बार-बार-बार-बार hammering करेंगे तो conscious mind का filter जो है वो filter से through and through कोई भी subconscious mind तक जाएगी जैसा हम किसको बार-बार-बार-बार बोलते रहते हैं तो चवता जो है conscious mind को विचलित करके conscious mind को विचलित करके उसको बाजू करके subconscious mind तक पहुशना है यह हम सम्मोहन में करते हैं हिपनाडिजम में करते हैं नेरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग में उसमें करते हैं कि हम conscious mind को थोड़ा बाजू में करते हैं उसको बिचलित करते हैं यहां पहुच जाएंगे जैसा में आपको example दों हैं सामने एक security बन hmm nah और अभी और आपको अंदर नहीं जाने रहा अब गाड अफको अंदर नहीं जाने दे रहा आपको तो अंदर जाने काने हैं उसको अच्छेज़् बाते करेंगे और उसको समझा देंगे और समझा है कि आप और जाना कितना नमर्वर due, उसको कुछ खुशी की बाते सुनाएंगे, उसको बहुत खुशी की बाते सुना, उसका मूड अच्छा कर लेंगे, या उसको दुखी कर एंगे, उसको दुख की बाते कुछ तभी बता देंगे, ताकि वह आपको बोलेगा, ठीक है, थीक है. अंदर चले जाओ. क तो repetition hammering से इतने बार बोलेंगे कि फिर आपको वह अंदर जाने देगा number 3 number 4 उसका लक्ष विचलित करना मतलब उदर बाम फोड़ दिया उदर चले गया भाग गया हो और फिर अपन अंदर गुज गए तो उसका लक्ष जो विचलित करना फिर subconscious mind जाना मतलब क्या है यहां मुझे यह बताने का है कि subconscious mind अपने को पहुशने का है subconscious mind पहुशने के जो चार बाते मैंने बताया कि आप अच्छे-च्छे conferences, video, books वगरे पढ़ो और जो भी आपको डालना है वो subconscious mind में डालो number 1 number 2 emotionally charge वातार में आप subconscious mind जा सकते है number 3 जो है वो hammering करके जा सकते है number 4 hypnotize करना किससे अपने खुद को hypnotize कर लेना या self-hypnosis करना और self-hypnosis करके या neuro-linguistic programming जो NLP जो हम करते रहते हैं और neuro-linguistic programming के माध्यम से subconscious mind टक पहुचते है वो पहुचना और जो भी बदला मुझमे लाना है मेरे में आपको लाना है आप में वो subconscious mind तक ही पहुचना जरूरी है और वो पहुचने के मैंने आपको अलग-अलग-अलग तरीके बताए तो यहां मैं इतना ही बताता हूँ बताओ लाना है जो भी आपको अच्छी चीच करने है वो होती क्यों नहीं है क्योंकि वो subconscious mind में तो वो subconscious mind टक पहुचने का तरीका hypnotism जो है वो मैं आपको बता दूंगा self-hypnosis का तो आपको उससे मालूम पढ़ेंगा कि वहां तक कैसे पहुचना है काफी सारे लोगों को ऐस उनको तरीके मालूम पढ़ेंगे और उनका जिवन पाउरफुल बन जाएगा हमारा जो mission है वो है mental health for all सबके लिए मानसिक स्वास्त्य और वेसन मुक्त भारत उसमें आपका भी हाथ लग जाएगा सब मानसिक स्वस्त हो जाएगे न तो हमारा देश आगे बढ़ेगा आपक लाइक शेर और सब्सक्राइब करने के बाद मैं ऐसा लगा कि नहीं और वीडियो देखना है लोगों को फैला नेका है तो और बार बार देखो ताकि अपने दिमाग में जाएगा ने एक बार देखके होंगा नहीं बार बार देखना पड़ेगा ताकि आपको के concept समझ में आ जाएंगे थैंक्स फर वाचिंग थैंक्यू वरी मुच्छ